हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका हमारे YouTube channel knowledge with AALOK SINGH RAJPOOT में। जैसा कि आप सभी को पता है, गवर्नमेंट ने यानी सरकार ने डीए और डीआर यानी महँगाई भत्ते और महँगाई राहत के बेस ईयर में जो है चेंज कर दिया है। तो अब बेस ईयर के चेंज होने के बाद जो है जनवरी 2021 और जुलाई 2021 में जब डीए और डीआर अनफ्रीज होगा तो आपको कितना प्रतिशत महँगाई भत्ता डीए और डीआर मिलेगा हम आपको बताने वाले हैं। इसके रिगार्डिंग जो है सरकार की तरफ से नए ताज़ा आंकड़े जारी कर दिए। तो ये वीडियो सभी कर्मचारियों और पेंशनर्स के डीए और डीआर यानी महँगाई भत्ते और महँगाई राहत के रिगार्डिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। इसके अलावा मैं एक चीज़ बता दूँ, जो है बेस ईयर क्या होता है, बेस ईयर जो है बेस ईयर को 100 के इक्वल मान करके आपकी महँगाई भत्ता और महंग-, महँगाई राहत पे जो all India consumer price index के यानी कि अखिल भारतीय औद्योगिक, अ, जो है के आंकड़े आपको सरकार प्रोवाइड कराती है, उसी के बेसिस से आपका डीए और डीआर तय किया जाता है। तो चलिए आपको सीधा लेके चलते हैं उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके स-, सब्सक्राइब के इस रेड बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ आप हमारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए इस घंटे के निशान को हिट करके ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, तभी आपके पास हमारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारे वीडियोस को वॉच कर पाएंगे। आप हमारे चैनल पर central government employees, state government employees, pensioners, family pensioner, defence, postal, railway, डाक सभी टाइप के कर्मचारियों, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए हम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन लाते रहते हैं। इसे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए आपको लेके चलते हैं उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जिसमें वो डेटा आया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि श्रम ब्यूरो के महानिदेशक सी डी पी एस नेगी ने कहा कि C P I I W 2001 जो पहले था, जिसको बेस ईयर माना गया था, जिसे 100 के इक्वल माना जाता था, कि पुरानी श्रृंखला का नई श्रृंखला 2016 इक्वल टू 100 से लिंकिंग फैक्टर 2.88 है। दोनों श्रृंख-, दोनों श्रृंखलाओं के बीच 65 कॉमन सेंटर हैं और कॉमन सेंटर्स के लिंकिंग फैक्टर्स की संख्या 2.38 से डूमा डूमा तिनसुकिया से नागपुर के लिए 3.60 है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि श्री नेगी ने कहा कि सितंबर 2020 के लिए औद्योगिक श्रमिकों सी पी आई आई डब्ल्यू के लिए अखिल भारतीय उपभोक्ता मूल्य सूचकांक संख्या नए आधार यानी 2016 को बेस ईयर पर जारी कर दी गई है। सितंबर 2020 के लिए नए आधार पर पहला सूचकांक 118 के अंकों के स्तर पर है। नई सूचकांक श्रृंखला सूचकांक के आधार पर लिंकिंग फैक्टर पिछले आधार पर दो हज़ार एक, अ, सौ में 2.888 है। तो आप देख सकते हैं कि टू पॉइंट जो एट एट है ये वो अंक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जो पुराना all India consumer price index है उसको नए से कैसे चेंज करेंगे, आप इसमें देख सकते हैं। How to convert the all India consumer price index from old to old to new. As per the press release the new series of all India consumer price index 2016 is 118 and the linking factor of the conversion of the new series index to, uh, the previous series on the base of 2100 hundred is 2.88। अब देखेंगे जैसे इसको चेंज करेंगे न्यू में तो जो all India consumer price index के सितंबर की होगी वो 118 गुणा 2.88 होगी, जिसे 340 अंक के, अ, जो है नियर अबाउट रखा गया है। अब उस 340 अंक को, अ, जो है हम डीए कैलकुलेटर में पुटअप करके हम बता पाएंगे कि आपको डीए और डीआर कितना प्रोवाइड कराया जाएगा। तो आप देख सकते हैं here is a simple expected DA calculator is provided to find the DA from January 2021 with inputs of expected all India consumer price index for the required months. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मंथ्स हैं, यहाँ पर all India consumer price index का जो डेटा है और यहाँ पर डीए है। तो जुलाई में आपको पता है 336 अंक के साथ में पच्चीस दशमलव चार एट जो वहाँ पर डीए था। अगस्त में जो है 338 अंक के साथ में छब्बीस दशमलव जीरो जीरो पाँच था। वहीं सितंबर की बात करें अभी 340 अंक आए हुए हैं, जिससे छब्बीस दशमलव छः तीन डेटा है। अब जो आगे देख सकते हैं हम बाकी तीन मंथ में हम एक्सपेक्टेड लेके चलते हैं, अगर चार चार अंकों की बढ़ोतरी होती है तो जो है आपका डीए और डीआर कितना हुआ है। तो आप देख सकते हैं अक्टूबर में अगर हम चार अंक की बढ़ोतरी करते हैं तो 344 अंकों के साथ में सत्ताईस दशमलव दो तीन डीए होगा। वहीं नवंबर 2020 की बात करते हैं, अगर इसमें भी चार अंकों की बढ़ोतरी होती है 348 अंक के साथ में सत्ताईस दशमलव आठ तीन आठ सात डीए होगा। वहीं दिसंबर जो फाइनल ईयर होगा, सॉरी फाइनल मंथ होगा और चार अंकों की बढ़ोतरी करते हैं तो तीन सौ बावन अंकों के साथ में आपको अट्ठाईस दशमलव पाँच सात डी ए, यानी कि आपको एवरेज अट्ठाईस परसेंट जो है जनवरी 2021 में जो डीए और डीआर प्रोवाइड कराया जा सकता है, ये एक्सपेक्टेड है। अब बात करते हैं कि फाइनली जो जुलाई 2021 होगा, जब आपका डीए और डीआर जो है फ्रीज होगा जून 2021 के बाद में, तो कम से कम पाँच से छः परसेंट और आप एक्सपेक्टेड मान के चलिए, यानी कि पैंतीस से, यानी कि आप समझिए कि तैंतीस से चौंतीस परसेंट आपको डीए और डीआर प्रोवाइड कराया जा सकता है। ये एक्सपेक्टेड है, इससे कम और ज़्यादा भी हो सकता है। अभी आपको पता है कि सत्रह परसेंट डी ए और डी आर जो है सरकारी तरफ से प्रोवाइड कराया जाता है। अगर ये पैंतीस परसेंट होता है तो पैंतीस परसेंट के बाद में आपको सत्रह से अठारह परसेंट जो है हाइक देखने को मिल सकता है डीए और डीआर में। जो बेस ईयर चेंज हुआ है उससे भी काफ़ी इफेक्ट पड़ेगा। अब आगे आने वाले दिनों में और भी क्लियर होगा, जो आगे आने वाले जो अक्टूबर नवंबर दिसंबर मंथ की जो all India consumer price index होगी, जो आगे जो क्लियर होगा, जिससे कि आपको कितना डीए और डीआर सरकार प्रोवाइड करा सकती है। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट था सभी कर्मचारियों और पेंशनर्स के डीए और डीआर के रिगार्डिंग। अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए सभी दोस्तों के साथ में। ऐसी न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.